हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो बच्चों, आज के अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं अवयव शब्द। तो बच्चों, सबसे पहले जान लेते हैं अवयव किसे कहते हैं। वे शब्द जिनमें कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अवयव अथवा अविकारी शब्द कहते हैं, जैसे तेज, बहुत, अंदर, ऊपर, अब, प्रतिदिन, यदि आदि। अवयव के पाँच भेद होते हैं। पहला है क्रिया विशेषण, दूसरा संबंध बोधक, तीसरा समुच्चय बोधक, चौथा विस्मयादि बोधक और पांचवा निपात। सबसे पहले पढ़ेंगे हम क्रिया विशेषण के बारे में। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। आइए कुछ उदाहरणों के ज़रिए जानें, जैसे वह धीरे धीरे चलता है, घोड़ा तेज दौड़ता है, हम दिल्ली आज जाएँगे, वंश लगातार मेहनत कर रहा है। तो बच्चों, इन वाक्यों में धीरे धीरे, तेज, आज, लगातार क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं ये शब्द, इसीलिए ये क्रिया विशेषण शब्द है। क्रिया विशेषण के चार भेद हैं, स्थानवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक क्रिया विशेषण। सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्थानवाचक क्रिया विशेषण के बारे में। जिन शब्दों से क्रिया के होने के स्थान का पता चलता है, उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे आलोक बाहर खेल रहा है, तुम थोड़ी देर यहीं बैठो, तरुण को उधर भेज दो, आप मेरे आगे चलो। तो बच्चों, इन वाक्यों में बाहर, यहीं, उधर, आगे, इनसे क्रिया के होने के स्थान का पता चलता है। अतः यह शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण की पहचान क्रिया के साथ कहाँ लगाकर प्रश्न करके की जाती है। प्रश्न के उत्तर में जो शब्द आता है वही स्थानवाचक क्रिया विशेषण होता है। बच्चों, स्थानवाचक क्रिया विशेषण के दो भेद होते हैं। पहला है स्थिति बोधक क्रिया विशेषण, दूसरा है दिशा बोधक क्रिया विशेषण। सबसे पहले जानेंगे हम स्थिति बोधक क्रिया विशेषण क्या है। बच्चों, ये क्रिया विशेषण क्रिया की स्थिति को बताते हैं, जैसे निकट, दूर, साथ, वहां, नीचे, ऊपर, पीछे, सर्वत्र आदि। और दूसरा है दिशा बोधक क्रिया विशेषण। ये क्रिया विशेषण क्रिया की दिशा को बताते हैं, जैसे इधर उधर, दाएं बाएं, किधर जिधर, सामने से, पीछे से, ऊपर से आदि। अब जानेंगे हम कालवाचक क्रिया विशेषण क्या है। बच्चों, जिन क्रिया विशेषणों से क्रिया के होने के समय का पता चलता है उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे मैं यहाँ कल आ गया था, वह प्रतिदिन सैर करने जाता है, विनोद आज आएगा, कमला अभी नहीं आई। तो बच्चों, इन वाक्यों में कल, प्रतिदिन, आज और अभी इन शब्दों से क्रिया के होने के समय का पता चलता है। अतः शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण है। कालवाचक क्रिया विशेषण की पहचान कैसे की जाए? कालवाचक क्रिया विशेषण की पहचान क्रिया के साथ कब लगाकर प्रश्न करके की जाती है। प्रश्न के उत्तर में जो शब्द आता है वही कालवाचक क्रिया विशेषण होता है।
कालवाचक क्रिया विशेषण के तीन भेद होते हैं। सामान्य समय बोधक क्रिया विशेषण, अगला होता है अवधि बोधक क्रिया विशेषण और तीसरा होता है आवृत्ति बोधक क्रिया विशेषण। तो बच्चों, सामान्य समय बोधक क्रिया विशेषण में क्रिया विशेषण से समय का सामान्य बोध होता है। जिन शब्दों से वो ही होते हैं सामान्य समय बोधक क्रिया विशेषण, जैसे कि आज, कल, परसों, जल्दी, नित्य, फिर, तत्काल, तुरंत आदि। दूसरा है अवधि बोधक क्रिया विशेषण। इन क्रिया विशेषणों से समय की अवधि का ज्ञान होता है, जैसे निरंतर, लगातार, आजकल, अब तक, जब तक आदि। और तीसरे होते हैं आवृत्ति बोधक क्रिया विशेषण। इन क्रिया विशेषणों से समय की आवृत्ति का बोध होता है, जैसे एक बार, बार बार, प्रायः, बहुधा, फिर भी, कभी कभी, प्रतिदिन, रोज, पुनः आदि। बच्चों, तीसरा क्रिया विशेषण है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषणों से क्रिया के परिमाण या मात्रा की जानकारी मिलती है उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जिसे तृप्ति बहुत कम खाती है, यह बच्चा बहुत रोता है, अब थोड़ा आराम करो, जरा रुको। तो बच्चों, इन वाक्यों में बहुत कम, बहुत, थोड़ा, जरा, इन शब्दों से क्रिया के परिमाण या मात्रा का ज्ञान होता है, अतः यह शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण की पहचान क्रिया के साथ कितना लगाकर प्रश्न करके की जाती है। प्रश्न के उत्तर में जो शब्द आता है वही परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है। जैसे कुछ परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द है अति, ज़्यादा, कुछ, ज़रा, तनिक, इतना, उतना, जितना, कितना, काफ़ी, पर्याप्त, अत्यंत, खूब, अत्यधिक, थोड़ा थोड़ा, बहुत कम, बहुत तेज आदि। चौथा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। बच्चों, जिन क्रिया विशेषणों से क्रिया के संपन्न होने के ढंग या रीति का पता चलता है उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे कि धीरे धीरे बोलो, बच्चा सो रहा है। कल रात आंधी अचानक आई, वह हमारी ओर मुस्कुराकर चला गया। सुरेखा यहाँ अवश्य आएगी। तो बच्चों, इन वाक्यों में धीरे धीरे, अचानक, मुस्कुराकर चला, अवश्य, इन शब्दों से क्रिया के होने के ढंग या रीति का पता चलता है, अतः यह शब्द रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। बच्चों, रीतिवाचक क्रिया विशेषण की पहचान क्रिया के साथ कैसे लगाकर प्रश्न करके की जाती है। प्रश्न के उत्तर में जो शब्द आता है वही रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण के आठ भेद हैं। निश्चय बोधक क्रिया विशेषण, अनिश्चय बोधक क्रिया विशेषण, कारण बोधक क्रिया विशेषण, प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण, स्वीकार बोधक क्रिया विशेषण, निषेध बोधक क्रिया विशेषण, प्रकार बोधक क्रिया विशेषण और अवधारणा बोधक क्रिया विशेषण। तो पहले पढ़ेंगे हम निश्चय बोधक क्रिया विशेषण के बारे में।
इस क्रिया विशेषण से क्रिया की निश्चितता का बोध होता है, जैसे मैं तुम्हारा काम अवश्य करूँगा, तुम मेरे जन्मदिन पर ज़रूर आना, निसंदेह तुम वीर हो, वास्तव में आकांक्षा बीमार है। तो ये सारे शब्द इसमें जो आए हैं, जैसे अवश्य, ज़रूर, निसंदेह, वास्तव में, ये सब निश्चय बोधक क्रिया विशेषण के उदाहरण हैं। दूसरा है अनिश्चय बोधक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण में क्रिया के होने के बारे में अनिश्चय या संदेह प्रकट किया जाता है, जैसे शायद आज वर्षा हो जाए, संभवतः वह आज बीमार हो, मैं यथासंभव प्रयास करूँगा, कदाचित आपकी बात सच हो। कारण बोधक क्रिया विशेषण है अगला। इस क्रिया विशेषण में क्रिया के होने के कारण की ओर संकेत किया जाता है, जैसे मैं तुम्हारे पास इसलिए आया था, तुम नहीं आए अतः मुझे आना पड़ा, वह इसी कारण आना नहीं चाहता था, वह डर के मारे गिर पड़ा। तो इसलिए अतः इसी कारण डर के मारे ये सारे शब्द कारण बोधक क्रिया विशेषण है। अगला है प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण के द्वारा क्रिया के होने के बारे में प्रश्न किया जाता है, जैसे विपिन यहाँ क्यों आया था, मैंने ऐसा कब कहा था, मोनू किधर चला गया, आप कहाँ जा रहे हैं। तो इन वाक्यों में क्यों, कब, किधर, कहाँ, ये सारे शब्द प्रश्न बोधक क्रिया विशेषण है। अगला है स्वीकार बोधक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण के द्वारा क्रिया के होने को स्वीकार किया जाता है, जैसे कि हाँ मैं तुम्हारे साथ चलूंगा, यह तुमने ठीक किया, सचमुच मैं तुम्हारे साथ हूँ, बिल्कुल हम ऐसा ही करेंगे। तो हाँ, ठीक, सचमुच, बिल्कुल शब्द स्वीकार बोधक क्रिया विशेषण है। अगला है निषेध बोधक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण के द्वारा क्रिया के होने को अस्वीकार किया जाता है, अर्थात इसमें नहीं का बोध होता है, जैसे कि मैं यह काम नहीं करूंगा, तुम अभी वहां मत जाओ, ऐसा काम ना करना, दिनेश उसके पास कभी नहीं जाएगा। तो नहीं, मत, ना, कभी नहीं, ये ऐसे शब्द हैं जो निषेध बोधक क्रिया विशेषण शब्द हैं। अगला है प्रकार बोधक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण के द्वारा क्रिया के होने के ढंग का पता चलता है, जैसे मधुर धीरे धीरे चल रहा था, यात्रा जैसे तैसे पूरी हुई, मैं वहां से पैदल आया हूँ, वह चलते चलते गिर पड़ा। तो इन वाक्यों में धीरे धीरे, जैसे तैसे, पैदल, चलते चलते, ये सब प्रकार बोधक क्रिया विशेषण है। अगला है अवधारणा बोधक क्रिया विशेषण। इस क्रिया विशेषण के द्वारा क्रिया की सीमा निर्धारित होती है, जैसे हमने ताजमहल को जी भर देखा, वह आपसे केवल मिलना चाहता है, वह काम अब तक हो गया होगा, आज वह मनचाहा घूमा। तो जी भर, केवल, अब तक, मनचाहा, ये शब्द अवधारणा बोधक क्रिया विशेषण है। आइए बच्चों अब जानेंगे हम संबंध बोधक क्या है।
अगला अवयव है हमारा संबंध बोधक। जो अवयव संज्ञा या सर्वनाम शब्द के बाद लगकर उसका संबंध वाक्य में आए हुए अन्य शब्दों के साथ प्रकट करते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। जैसे कि पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, आकाश में चाँद चमक रहा है, वह मोहन के साथ चला जाएगा, बबलू के घर के पीछे एक तालाब है। तो बच्चों, इन वाक्यों में जो शब्द हैं जैसे पर, में, के साथ, के के पीछे, ये शब्द वाक्यों में आए हुए संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के बीच संबंध बता रहे हैं। जैसे कि पर पेड़ और पक्षी के बीच में संबंध बता रहे हैं, मैं आकाश और चाँद के बीच में संबंध बता रहा है, के साथ वह और मोहन के बीच में संबंध बता रहा है, और के बबलू और घर के बीच में संबंध बता रहा है, के पीछे के द्वारा घर और तालाब के बीच में संबंध का पता लग रहा है। इस प्रकार संबंध बताने वाले शब्द संबंध बोधक कहलाते हैं। संबंध बोधक को परसक भी कहते हैं। तो संबंध बोधक के दो भेद होते हैं, पहला है रचना के आधार पर, दूसरा अर्थ के आधार पर। सबसे पहले हम पढ़ेंगे रचना के आधार पर संबंध बोधक के भेद, जो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है रूढ़ संबंध बोधक। बच्चों, केवल एक शब्द से बनने वाले संबंध बोधक रूढ़ कहलाते हैं। इन्हें बनाने के लिए किसी अन्य शब्द का योग करने की आवश्यकता नहीं होती, अर्थात इनके साथ किसी और शब्द को जोड़ने की जरूरत नहीं होती है। जैसे ने, से, को, का, की, के, में, पर, तक, ये सब रूढ़ संबंध बोधक शब्द हैं। दूसरा है यौगिक संबंध बोधक। ये संबंध बोधक के, से, की के बाद क्रिया विशेषण या अन्य शब्द लगाने से बनते हैं। जैसे के के बाद लगा बिना, के सिवा, के विपरीत, के साथ, के दूर, से आगे, से पीछे, की तरह, की भांति, की और आदि। दूसरा संबंध बोधक का भेद है अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर संबंध बोधक कई प्रकार के होते हैं। जैसे कि पहला है कालवाचक। कालवाचक में आने वाले शब्द हैं से पहले, से पूर्व, के पहले, के बाद, के पश्चात, के उपरांत आदि। दूसरा है स्थानवाचक। स्थानवाचक में आने वाले शब्द हैं में, पर, के आगे, के पीछे, के पास, के निकट, के ऊपर, के नीचे, के बीच, से दूर, के अंदर, के बाहर, के सामने आदि। और अगले होते हैं दिशा सूचक शब्द। इसमें आने वाले शब्द हैं को, की ओर, की तरफ, के चारों ओर। अगला है साधन सूचक। इसमें आने वाले शब्द हैं से, के द्वारा, के सहारे, के जरिए, के आसरे। अगला है उद्देश्य सूचक। इसमें आने वाले शब्द हैं के लिए, के हेतु, के निर्मित, की खातिर आदि। और अगले होते हैं विरोध सूचक। विरोध सूचक शब्द हैं के विरुद्ध, के विपरीत, के खिलाफ, के प्रतिकूल, के उलट। और अगले होते हैं कारण सूचक। कारण सूचक शब्द हैं के लिए, के कारण, के मारे। और आगे होते हैं सादृश्य सूचक।
सादृश्य सूचक शब्द है कि जैसा, के अनुरूप, के समान, के तुल्य, के योग, की तरह, की भांति आदि। आगे है साहचर्य सूचक। इसमें आने वाले शब्द हैं के साथ, के समेत, के संग। अगले होते हैं व्यतिरेक सूचक। इसमें आने वाले शब्द हैं बच्चों के अलावा, के अतिरिक्त, के बिना, के सिवा आदि। और अगले होते हैं अलगाव सूचक शब्द। इसमें आने वाले शब्द होते हैं से, से दूर, से परे, से हटकर। और आगे होते हैं तुलना सूचक शब्द। इसमें आने वाले शब्द हैं की अपेक्षा, की तुलना में आदि। बच्चों संबंध बोधक और क्रिया विशेषण में अंतर जान लेते हैं। बच्चों कुछ शब्द संबंध बोधक के रूप में भी प्रयोग होते हैं और क्रिया विशेषण के रूप में भी। ऐसे शब्दों की पहचान करना अधिक कठिन नहीं है। इसके लिए यह देखना चाहिए कि अगर वह शब्द वाक्य में प्रयुक्त शब्दों के आपसी संबंध को बता रहा है तो वह संबंध बोधक होगा, लेकिन यदि वह क्रिया की विशेषता बता रहा है तो वह क्रिया विशेषण होगा। आइए चलिए उदाहरणों के जरिए इसको समझ लेते हैं। संबंध बोधक और क्रिया विशेषण के उदाहरण जानते हैं। जैसे मेंढक पानी के अंदर है, ये संबंध बोधक है, के अंदर। अभी अंदर मत जाना, ये क्रिया विशेषण है। उसकी पीठ के पीछे बुराई मत करो, के पीछे आने के कारण संबंध बोधक है। तुम पीछे बैठो, केवल पीछे आने के कारण ये क्रिया विशेषण है। करुणा के पास एक कुत्ता है, के पास आया तो संबंध बोधक, पास आओ तो सुनाई देगा, केवल पास आया तो ये क्रिया विशेषण है। तो बच्चों संबंध बोधक कारक चिन्हों के साथ प्रयोग किए जाते हैं, जैसे तेरे घर के सामने, आसमान के नीचे, बादलों के बीच, कोलाहल से दूर, नाम के अनुरूप आदि। बच्चों कभी-कभी कुछ संबंध बोधक कारक चिन्हों के बिना प्रयोग किए जाते हैं। ऐसे स्थानों पर कारक चिन्ह छिपा रहता है, जैसे कि दिए तले अंधेरा, दिए के तले अंधेरा, सम्मान बिना क्या जीना, सम्मान के बिना क्या जीना। आगे है समुच्चय बोधक अवयव। बच्चों जो अवयव पद एक शब्द का दूसरे शब्द से, एक वाक्य का दूसरे वाक्य से या एक वाक्यांश का दूसरे वाक्यांश से संबंध जोड़ते हैं, वे समुच्चय बोधक अवयव कहलाते हैं। जैसे कि यह काम रवि और शेखर ने मिलकर किया है। आज यहाँ मोहन के पिता या दिनेश के भाई साहब आएंगे। मैं बाजार गया था लेकिन तुम्हारा चश्मा लाना भूल गया। बाहर छाता लेकर जाना क्योंकि आज वर्षा हो सकती है। तो बच्चों इन वाक्यों में पहले वाक्य में और दो शब्दों को जोड़ रहा है, दूसरे वाक्य में या दो वाक्यांशों को जोड़ रहा है और तीसरे वाक्यों में लेकिन दो वाक्यों को जोड़ रहा है, चौथे वाक्य में क्योंकि दो उपवाक्यों को जोड़ रहा है। तो जोड़ने वाले ये शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। समुच्चय बोधक को योजक भी कहते हैं। योजक का अर्थ है योग करने वाला या जोड़ने वाला। समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं, पहला है समानाधिकरण समुच्चय बोधक और दूसरा होता है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम समानाधिकरण समुच्चय बोधक क्या है।
जो समुच्चय बोधक दो या दो से अधिक समान पदों या उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे कि राकेश और पवन शहर जा रहे हैं। उसने परिश्रम तो बहुत किया, किंतु प्रतियोगिता में सफल ना हो सका। जल्दी करो, अन्यथा रेलगाड़ी छूट जाएगी। बच्चों, समानाधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार प्रकार होते हैं। पहला संयोजक, दूसरा वियोजक, तीसरा विरोध सूचक और चौथा होता है परिणाम सूचक। तो सबसे पहले पढ़ते हैं संयोजक क्या है। ये समुच्चय बोधक दो या दो से अधिक समान पदों, वाक्यांशों या उपवाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं। जैसे रीना और रघु कैरम खेल रहे हैं। वह यहाँ आया तथा अपना काम करके चला गया। रमन एवं रजनी का विवाह संपन्न हो गया। पहले योग्य बनो, फिर कुछ पाने की इच्छा करो। इन वाक्यों में और तथा एवं फिर जो है वो संयोजक का कार्य कर रहे हैं, तो ये संयोजक है। अगला है वियोजक। ये समुच्चय बोधक अपने द्वारा जोड़े जाने वाले शब्दों में से दोनों या एक का त्याग करते हैं। जैसे गिरिराज या उमेश को यहाँ भेज देना, मोहन अथवा सुरेश ने उसकी सहायता की है। या तो मेरी बात मानो या नौकरी छोड़ दो, ना मैं स्वयं जाऊंगा ना तुम्हें जाने दूंगा। या अथवा ना, ये शब्द जो है वो वियोजक का कार्य कर रहे हैं। तीसरा है विरोध सूचक। बच्चों, ये समुच्चय बोधक दो बातों में से एक के विरोध का भाव प्रकट करते हैं। जैसे हमने उसे आमंत्रित किया था लेकिन वह नहीं आया। पिताजी ने मेरे भाई को बहुत समझाया किंतु वह टस से मस नहीं हुआ। कल आसमान में घने बादल थे परंतु वर्षा नहीं हुई। तो लेकिन, किंतु, परंतु जो है विरोध सूचक प्रकट कर रहे हैं, तो ये विरोध सूचक शब्द है। और चौथा है परिणाम सूचक। ये समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों में से एक उपवाक्य के परिणाम की ओर संकेत करके उन्हें जोड़ते हैं। जैसे तुम मेरी बात समझते हो इसलिए मैं तुमसे दिल की बात कर लेता हूँ। पूनम घर पर नहीं थी अतः उससे बात नहीं हो सकी। कल अपना गृह कार्य पूरा करके लाना अन्यथा सजा मिलेगी। इसलिए अतः अन्यथा जो है वो परिणाम की ओर सूचना दे रहे हैं, तो ये परिणाम सूचक शब्द है। बच्चों, अगला भेद है समुच्चय बोधक का व्यधिकरण समुच्चय बोधक। तो बच्चों, जो समुच्चय बोधक किसी वाक्य के आश्रित उपवाक्य को जोड़ते हैं उन्हें व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे कि अगर वर्षा नहीं हुई तो मैं नहीं आऊंगा। वह कठिन परिश्रम कर रहा है ताकि उसका व्यापार चल निकले। वह जानता है कि तुम उसे धोखा नहीं दे सकते। बच्चों, व्यधिकरण समुच्चय बोधक भी चार प्रकार के होते हैं: कारणवाचक, उद्देश्यवाचक, संकेतवाचक और स्वरूप सूचक। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम कारणवाचक के विषय में।
बच्चों, इन समुच्चय बोधकों का प्रयोग सूचित करने वाले उपवाक्य से पहले होता है। जैसे तुम सदा सत्य बोलते हो, इसीलिए लोग तुम्हारा विश्वास नहीं करते। चोर पकड़ा जा सका क्योंकि पुलिस समय पर पहुँच गई। आज अवकाश है, इस कारण विद्यालय में कोई नहीं आया। तो इसलिए क्योंकि इस कारण जो है कारणवाचक समुच्चय बोधक है। अगला है दूसरा उद्देश्यवाचक। इन समुच्चय बोधकों का प्रयोग उद्देश्य को सूचित करने वाले उपवाक्य से पहले होता है। जैसे मैं वहां गया था ताकि सच का पता लगा सकूं। वह यहाँ आया है जिससे तुम्हारी मदद हो सके। वह तुम्हारी सहायता करता है, इसीलिए वह तुम्हें खुश देखना चाहता है। तो ताकि, जिससे, इसलिए कि ये सब क्या है? उद्देश्यवाचक समुच्चय बोधक। और तीसरा है संकेतवाचक। इन समुच्चय बोधकों का प्रयोग शर्त को सूचित करने वाले उपवाक्य से पहले होता है। जैसे अच्छे अंक लाने हैं तो मेहनत करनी पड़ेगी। यद्यपि वह बीमार है फिर भी प्रतिदिन दफ्तर जाता है। जब जागो तभी सवेरा। तो बच्चों, तो, यद्यपि, जब, तभी, ये सब संकेतवाचक समुच्चय बोधक है। अगला है स्वरूप सूचक। इन समुच्चय बोधकों का प्रयोग पहले उपवाक्य के अर्थ को स्पष्ट करने वाले उपवाक्य से पहले होता है। जैसे वह इस तरह दिखावा कर रहा था मानो वह बहुत बड़ा रईस हो। उसके व्यवहार से ऐसा लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। दशानन अर्थात दस मुख वाला। तो मानो, जैसे अर्थात शब्द स्वरूप सूचक शब्द है। अगला अवयव है हमारा विस्मयादि बोधक अवयव। बच्चों, जो अवयव आश्चर्य, शोक, हर्ष, करुणा, दया, दुख, घृणा आदि मनोभावों को प्रकट करते हैं उन्हें विस्मयादि बोधक कहते हैं। जैसे कि अरे तुमने मुझे नहीं देखा, हाय तुम कहाँ चले गए, वाह तुमने कमाल कर दिया, आहा कितना सुंदर दृश्य है। तो बच्चों, इन वाक्यों के आरंभ में होने वाले शब्द जैसे अरे, हाय, वाह, आहा, ये शब्द जो हैं वो वाक्यों से सीधा संबंध इनका नहीं होता है। ये मन के अलग-अलग भावों को प्रकट कर रहे हैं, इन्हें इसीलिए विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। विस्मयादिबोधक वाक्य के आरंभ में आता है, इसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह या अल्प विराम चिन्ह लगाया जाता है। बच्चों, विस्मयादिबोधक के भी भेद होते हैं, आइए जानें कौन-कौन से भेद हैं इसके। इसका पहला बोध है विस्मय बोधक, इसमें आने वाले शब्द हैं अरे, क्या, सच, ओहो। दूसरा है हर्ष सूचक, इसमें आते हैं शब्द आहा, वाह, शाबाश, धन्य। तीसरा है शोक सूचक, इसमें आने वाले शब्द हैं हाय, आह, ओह, हे भगवान। चौथा है अनुमोदन सूचक, इसमें आते हैं शब्द हाँ, बहुत अच्छा, अवश्य, ठीक। पांचवा है संबोधन सूचक, इसमें आते हैं शब्द अरे, अरी, ओ, ए। और छठा है तिरस्कार सूचक, इसमें शब्द आते हैं छी, धत, धिक, हट।
सातवां है विवशता सूचक, इसमें शब्द आते हैं काश, कदाचित। आठवां है भय सूचक, इसमें आने वाले शब्द हैं उई माँ, अरे बाप रे, अरे मैया, त्राही त्राही। नौवां है विदा सूचक, इसमें आने वाले शब्द हैं अच्छा, अच्छा जी। दसवां है आशीर्वाद सूचक, इसमें आने वाले शब्द हैं जीते रहो, चिरंजीवी हो। और ग्यारहवां है चेतावनी सूचक, इसमें आने वाले शब्द हैं सावधान, खबरदार, हटो। तो ये तो पढ़े हमने विस्मयादिबोधक शब्द। अब अगला अवयव है हमारा निपात। बच्चों, जो अवयव वाक्य में प्रयुक्त किसी पद पर विशेष बल देते हैं उन्हें निपात कहते हैं। आइए जानें वाक्यों के जरिए, जैसे ऐसा दुस्साहस विवेक ही कर सकता है, अब तो वह आपको नहीं मिलेगा, मैं उसका एक संदेश वाहक मात्र हूं। बच्चे तक इस बात को समझते हैं, हमारा परीक्षा परिणाम आज भी आ सकता है। तो बच्चों, इन वाक्यों में ही, तो, मात्र, तक, भी, ये जो शब्द हैं वो अपने से पूर्व आए पदों पर विशेष बल दे रहे हैं, इन्हें ही निपात कहते हैं। निपात का कोई स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। निपात वाक्य में प्रयुक्त एक सहायक शब्द होता है जिसे वाक्य का अंग माना नहीं जाता। हिंदी में प्रयुक्त होने वाले निपात हैं ही, तो, भर, मात्र, केवल, तक, भी, ना आदि। तो बच्चों, हमने सारे अवयव जान लिए, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए इस पाठ को दोहरा लेते हैं। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, स्थानवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। स्थानवाचक क्रिया विशेषण से क्रिया के होने के स्थान का पता चलता है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण के दो भेद हैं, स्थिति बोधक क्रिया विशेषण और दिशा बोधक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण से क्रिया के होने के समय का पता चलता है। कालवाचक क्रिया विशेषण के तीन भेद होते हैं, सामान्य समय बोधक क्रिया विशेषण, अवधि बोधक क्रिया विशेषण और आवृत्ति बोधक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण से क्रिया के परिमाण या मात्रा की जानकारी मिलती है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण से क्रिया के संपन्न होने के ढंग या रीति का पता चलता है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण के आठ भेद होते हैं, निश्चय बोधक क्रिया विशेषण, अनिश्चय बोधक क्रिया विशेषण, कारण बोधक क्रिया विशेषण, प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण, स्वीकार बोधक क्रिया विशेषण, निषेध बोधक क्रिया विशेषण, प्रकार बोधक क्रिया विशेषण और अवधारणा बोधक क्रिया विशेषण। जो अवयव संज्ञा या सर्वनाम शब्द के बाद लगकर उसका संबंध वाक्य में आए हुए अन्य शब्दों के साथ प्रकट करते हैं उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। संबंध बोधक को परसक भी कहते हैं। अर्थ के आधार पर संबंध बोधक के कई भेद होते हैं, जैसे कि कालवाचक, स्थानवाचक, दिशा सूचक, साधन सूचक, उद्देश्य सूचक, विरोध सूचक, कारण सूचक, सादृश्य सूचक, साहचर्य सूचक, व्यतिरेक सूचक, अलगाव सूचक और तुलना सूचक। कुछ शब्द संबंध बोधक के रूप में प्रयोग होते हैं और क्रिया विशेषण के रूप में भी। अगर शब्द वाक्य में प्रयुक्त शब्दों के आपसी संबंध को बता रहा है तो वह संबंध बोधक होगा, लेकिन यदि वह क्रिया की विशेषता बता रहा है तो वह क्रिया विशेषण होगा।
कभी कभी बच्चों कुछ संबंध बोधक कारक चिन्हों के बिना प्रयोग किए जा सकते हैं। समुच्चय बोधक दो शब्दों, वाक्यों या वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य करते हैं। समुच्चय बोधक को योजक भी कहते हैं। समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक और व्यधिकरण समुच्चय बोधक। समानाधिकरण समुच्चय बोधक चार प्रकार का होता है, संयोजक, वियोजक, विरोध सूचक और परिणाम सूचक। व्यधिकरण समुच्चय बोधक किसी वाक्य के आश्रित उपवाक्यों को जोड़ते हैं। व्यधिकरण समुच्चय बोधक चार प्रकार का होता है, कारणवाचक, उद्देश्यवाचक, संकेत सूचक और स्वरूप सूचक। जो अवयव आश्रय, शोक, हर्ष, करुणा, दया, दुख, घृणा आदि मनोभावों को प्रकट करते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक कहते हैं। विस्मयादि बोधक वाक्य के आरंभ में आता है। जो अवयव वाक्य में प्रयुक्त किसी पद पर विशेष बल देते हैं, उन्हें निपात कहते हैं। ही, तो, भर, केवल, तक, भी और ना हिंदी में प्रयुक्त होने वाले निपात है। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ आपको अवयव पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब समय है अभ्यास का, इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।